हाय एवरीवन, जब मार्केट अपने ऑल टाइम हाई पे, जहां पे nifty 14,000 के पार और Sensex 47,000 के पार पे ट्रेड कर रहा है, और वो भी तब जब इकॉनमी अभी भी ग्रोइंग फेज में नहीं है, अभी भी रिकवर हो रहा हो, तो ऐसे टाइम पे एक इन्वेस्टर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी और भी ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि यहाँ पे हमें सिर्फ उन स्टॉक्स में ही इन्वेस्ट करना चाहिए जिनके fundamentals काफ़ी स्ट्रांग हो। तो ऐसे ही आज के इस वीडियो में हम उन कंपनियों के बारे में जानेंगे, तीन बेस्ट कंपनियां जो कि फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रांग है, जिनके ऊपर कर्ज भी कम है और जो पिछले पाँच सालों से कंसिस्टेंट परफॉर्म की हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें। तो सबसे पहली कंपनी है एग्रीकल्चर सेक्टर से जुड़ी हुई कोरोमंडेल इंटरनेशनल। अगर देखें तो जिस तरीके से इकॉनमी पूरी तरीके से श्रिंक हुई है इस ईयर में, वहाँ पे सिर्फ एग्रीकल्चर सेक्टर ही कुछ ऐसे चुनिंदा सेक्टर्स में से थे जिन्होंने एक पॉजिटिव आउट परफॉर्मेंस दिखाया है। तो कोरोमंडल इंटरनेशनल पेस्टिसाइड्स बनाती है, फंगिसाइड्स बनाती है, इसके साथ साथ फास्फोरस बेस्ड फर्टिलाइजर बनाने की इंडिया की दूसरी सबसे बड़ी कंपनी में से एक है। इसका करंट स्टॉक प्राइस देखेंगे तो 814 पे ट्रेड कर रहा है, और पिछले पाँच सालों का अगर हम एवरेज स्टॉक प्राइस के रिटर्न की देखेंगे तो 34% का इन्वेस्टर्स को रिटर्न दिया है। प्रॉफिट की बात करें लास्ट फाइव इयर्स में जो रहा है वो 21% का एवरेज रहा है। कंपनी के अगर हम fundamentals को चेक करें बिजनेस के, तो price to earning ratio इस प्राइस के हिसाब से 17 है और मार्केट का जो पूरा वैल्यू 23,000 करोड़ से भी ज़्यादा है। पिछले पाँच सालों का जो एवरेज return on equity रहा है वो 21% का रहा है, और अर्निंग पर शेयर ग्रोथ का एवरेज पाँच सालों का ग्रोथ देखेंगे तो वो 29% के आसपास रहा है। डेट टू इक्विटी रेशियो देखेंगे तो 0.11 है, यानी कि कंपनी के ऊपर डेट भी ज़्यादा नहीं है। और PEG ratio price to earning से ग्रोथ को अगर कंपेयर करेंगे तो वो है 0.84 का। तो ओवरऑल ये जो कंपनी है वो फंडामेंटली देखें ना ही किसी तरीके का डेट है, ऑन एन एवरेज पिछले पाँच सालों से ग्रो हुआ है। तो इन कंपनियों में जब भी कोई डिप आए, क्योंकि अभी मार्केट ऑल टाइम हाई पे है, तो अगर हम यहाँ से बाई करते हैं तो हमें थोड़ा व्यू ज़्यादा रखना होगा, three to five years. But still जब भी इन कंपनियों में कोई भी गिरावट आती है तो ये इन्वेस्टर्स के लिए फेवरेट स्टॉक्स होते हैं और हमेशा इनमें बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलती है। दूसरी कंपनी है गुजरात गैस। अब गुजरात गैस की बात करें तो ऑल ओवर इंडिया में इसके 400 से भी ज़्यादा सीएनजी के स्टेशंस हैं। मेनली ये ऑयल एंड गैस इंडस्ट्री से रिलेटेड बिजनेस है और नेचुरल गैस का बिजनेस करती है।
पिछले पाँच सालों का अगर हम इसके प्रॉफिट की बात करें तो ऑन एन एवरेज 20% का ग्रोथ इसने दिखाया है। करंट जो इसका प्राइस है देखें तो 378 के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो कंपनी के पाँच सालों के जो return on equity होता है वो 21% का एवरेज रहा है। Return on equity अगर आसान से भाषा में समझाएं तो सौ रुपए पे शेयर होल्डर्स पे कितना रुपए अर्न कर रही है तो 21 है। इसके साथ साथ अर्निंग पर शेयर ग्रोथ के पिछले पाँच सालों का एवरेज देखेंगे तो वो 21% का रहा है। कंपनी का डेट टू इक्विटी रेशियो 0.6 है, यानी virtually company almost debt free है। और पेग रेशियो की बात करें तो 1.14 है। तो पूरे overall oil and gas sectors की बात करेंगे तो सीएनजी से जुड़े हुए बिजनेस का जो आउटलुक है वो काफ़ी बेहतरीन है। तो Mid-cap stock है, इसमें भी ऐसे ही जब भी करेक्शन होता है तो 20, 30, 40% का, और जब भी मूवमेंट आता है तो हमेशा 20, 30, 40% का। क्योंकि Mid-cap stock है तो इनमें जो वोलेटिलिटी होती है ज़्यादा होती है। तो जब भी इन स्टॉक्स में आपको बाइंग अपॉर्चुनिटी मिली यानी डिप मिले तो आप इनके fundamentals पे आंख बंद करके भरोसा करके इस पे इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब तीसरी कंपनी है Kec International infrastructure sector से जुड़ी हुई। अब इसके बिजनेस की बात करें तो पावर प्रोजेक्ट्स जैसे कि ट्रांसमिशन टावर्स, रेलवे के रेलवे से रिलेटेड कंस्ट्रक्शन वर्क, इन सब में कंपनी का बिजनेस है। सिर्फ इंडिया में ही नहीं, ऑल ओवर वर्ल्ड में 100 कंट्रीज में भी ज़्यादा ये कंपनी अपना कंस्ट्रक्शन या इससे रिलेटेड बिजनेस करती है। मेनली अगर हम बात करें तो इसका जो करंट स्टॉक प्राइस है वो 371 पे ट्रेड कर रहा है। Price to earning ratio 17 है और लास्ट पाँच सालों के प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो ऑन एन एवरेज 56% का रिमार्केबल रहा है। पिछले अगर हम पाँच सालों का इन्वेस्टर्स को प्रॉफिट की बात करें तो 20% का on an average stock return रहा है पिछले पाँच सालों का। करंट मार्केट कैपिटल है 9000 करोड़ का और पाँच सालों के return on equity की बात करें तो वो 20 है। अर्निंग पर शेयर ग्रोथ की बात करें तो वो 26 का रहा है। डेट टू इक्विटी रेशियो की बात करें तो 0.8 और पेग रेशियो है 0.6। ओवरऑल जो ये तीनों कंपनियां हैं, चाहे Kec International हो, कोरोमंडेल इंटरनेशनल हो या गुजरात गैस हो, तीनों कंपनियां अपने अपने इंडस्ट्री के सिग्निफिकेंट मार्केट को कैप्चर करती हैं और बड़े-बड़े नाम हैं। इसके साथ-साथ इन कंपनियों के जो शेयर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा लिक्विड हैं, किसी भी तरीके का बहुत ज़्यादा डेट भी नहीं है। जो ये तीनों स्टॉक हैं इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स के भी फेवरेट रहे हैं। सभी स्टॉक्स देखिए तो ऑन एन एवरेज 20% से ज़्यादा return on equity पे हैं, प्रॉफिटेबिलिटी भी पाँच सालों से काफ़ी अच्छी है। और इसके साथ-साथ अगर हम देखें तो जो पेग रेशियो था, सिर्फ गुजरात गैस को छोड़ दें तो कोरोमंडल इंटरनेशनल या केईसी के लेस देन वन थे। तो हमें ये स्टॉक्स एक रीजनेबल वैल्यूएशन पे अभी भी मिल रहे हैं और अगर हम इनको होल्ड करते हैं for a longer period of time तो हमें एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाएगा। तो I hope आपको ये वीडियो यूजफुल लगा होगा। अगर यूजफुल लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thank you for watching.